क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 दक्षिण कालिके क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 स्वाहा। माँ दक्षिण कालिके नम प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। Siddh Sadhak Parivar के इस चैनल में आपको स्वागत है। जैसे आप सबको पता है, हम अपने इस चैनल में गुप्त से गुप्त दुर्लभ साधनाएं देते हैं, साथ ही साथ जानने योग्य बातों पर चर्चाएं भी करते हैं। तो साधनाओं के कड़ी जब चल ही रहा है तो इस कड़ी में आज हम बात करेंगे धन से दुखी जो मनुष्य है उनके लिए एक लघु प्रयोग। कोई बड़ा सा ताम झाम पूजा अर्चना का अनुष्ठान का इसका बात नहीं करेंगे, एक लघु प्रयोग करेंगे। ये निश्चित ही फलदायी है और धन से दुखी जो आत्माएं हैं, धन से दुखी जो मान मनुष्य है, उसको सुफल मिलेगा ही मिलेगा। आपको करना क्या है, एक मुट्ठी गेहूं, एक मुट्ठी खड़ा नमक, एक मुट्ठी नाग केसर, एक खड़ा हल्दी, एक बहेड़ा, एक फल होता है बहड़ा, जो एक फल होता है जो पंसारी के दुकान पर बहड़ा और नाग केसर मिल जाएगा आपको, और एक तांबे का कक गोल सिक्का या तांबे का गोल काटा हुआ टुकड़ा और एक तांबे का चरण पादुका। इन सबको एक चम्मच पीली हल्दी में पानी मिलाकर रंगना है। इसके बाद किसी सफ़ेद या पीले रुमाल जितने कपड़े में बांधकर धूप दिखाएं। भगवती जी से अपनी विपन्नता है तो मानसिक प्रार्थना करें। भगवती जी को अपना दुख आप उनको बताएं, आप कैसे धन से दुखी हैं, धन आपके लिए कितना ज़रूरी है, उनसे प्रार्थना करें कि वो आपका विपन्नता समाप्त करें। और घर की रसोई या किसी सुरक्षित जगह पर इसको लटका देना है। पूरी क्रिया समय तक तारा जी का, भगवती तारा जी का मानसिक जाप करें। जिनको मंत्र चाहिए वो ईमेल करें, हम आपको वो मंत्र भेज देंगे। भगवती तारा जी का जाप करना है। ये सब कार्य आपको सुबह ही करना है। अगर बिना किसी से कुछ बोले कर सकें तो और ज़्यादा अच्छा रहता है और ज़्यादा फलदायी होता है। कोशिश हो कि रसोई घर में किसी कील से टांग दे अथवा व्यापार स्थल पर अथवा फिर किसी स्वच्छ स्थान पर, इतना ही करें। ये एक लघु प्रयोग है लेकिन निश्चित फलदायी प्रयोग है। इसको हमने अपने बहुत सारे शिष्यों पर इसको आजमाया है, बहुत सारे सुफल मिले हैं और इस प्रयोग को लेकर हमारे पास बहुत सारे ईमेल, बहुत सारे चिट्ठियाँ आते रहते हैं। तो ये निश्चित फलदायी प्रयोग है, इसको करें। अगर इसके विषय में कोई अगर ज़्यादा जानकारी चाहिए हो तो ईमेल करें, आपका पूर्ण मार्गदर्शन कर दिया जाएगा। इस लघु प्रयोग के साथ आज का वीडियो यही रहता है। ओम क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 दक्षिण कालिके क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 स्वाहा। माँ दक्षिण कालिके नमः प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग Siddh Sadhak Parivar से जुड़ लें।